मंच पे मौझूद हमारे दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतीशी जी मंच पे मौझूद हमारे विधायगन दिल्ली के शिक्षा सचिव और आज इस मौके पे आएवे सभी भाईयों, बहनों, माताओं, बजुर्गों, बच्चों मैं देख रहा हूँ आज इतनी बड़ी संख्या के अंदर माएं और बहने खास कर आई हैं, इतनी महिलाएं हैं, इतनी महिलाएं हैं बच्चों की पढ़ाई की चिंता माबाप दोनों को होती है, लेकिन मा को ज़्यादा होती है 24 गंटे मेरे को याद है, जब मैं भी चोटा था, मेरी मा मेरे पिछे लगी रहती थी, मेरे को पढ़ाया करती थी पिता जी तो शाम को आते थे, पूछ लेते थे, हाँ भी ठिक ठाक चल रहा है, जी ठिक ठाक चल रहा है लेकिन मा जो है, वो बच्चे का बहुत ख्याल रखती है, तो आज इतनी बड़ी संख्या के अंदर माएं और बहने आई हुई है और मैं समझता हूँ कि वो इस मौके में शिरकत करने के लिए आई हैं कि जब उनके बच्चों का स्कूल जो है, वो बहुत शानदार बनने जा रहा है आज उसकी आधार शिला रखी गई है मैं समझता हूँ पढ़ाई का स्तर तो पहले से ही बहुत अच्छा हो गया यहां पे जैसे अभी आतीशी जी बता रही थी कि यहां पे पढ़ाई का स्तर इतना उंचा हो गया कि फ्रेंच, जर्मन, जैपनीज और स्पैनिश चार विदेशी भाषाएं पढ़ाई जाती है मैं चैलेंज करता हूँ पूरे दिल्ली में जितने बड़े बड़े इतने बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल है आप उठाके देख लो यह चारों लेंगवेज अगर किसी और स्कूल में पढ़ाई जाती हो तो मैं अपना नाम बदलूँगा किसी स्कूल में नहीं बढ़ाई जाती है आपके बच्चे के स्कूल में अब सरकारी स्कूल में पढ़ाई जाती है कितना बड़ा बदलाव आ गया और अब इसकी बिल्डिंग भी सुधर जाएगी अभी तक तो थोड़ी बिल्डिंग मैं देख रहा था जैसे वो टिपिकल सरकारी स्कूल होते हैं वैसे सरकारी स्कूल टाइप बिल्डिंग है लेकिन अभी तक विदेशी भाषाएं पढ़ा रहे थे अब विदेशी बिल्डिंग भी बनाएंगे जैसे अभी आतिशी जी ने कहा कि जो आपने देखी यहां पर इन्होंने लगा रखी है बिल्डिंग की फोटो बनने के बाद यह स्कूल कैसा दिखाई देगा जाने से पहले सारे जने देख के जाना जैसा आतिशी जी बता रहे थी कॉलंबिया उनिवर्स्टी अमरीका की उनिवर्स्टी यह बहुत बड़ी उनिवर्स्टी कॉलंबिया उनिवर्स्टी जैसा स्कूल दिखाई देगा आपके बच्चों का ऐसे लगेगा जैसे आपका बच्चा कॉलंबिया इन्वेस्टी से पढ़ गया है सोचो कितना बदलाव आ गया साथ-ाठ साल में आठ-नौ साल पहले तक दिल्ली में सरकारी स्कूलों का कितना बुरा हाल था कितना बुरा हाल था और आज दिल्ले के अंदर सारे सरकारी स्कूल एक के बाद एक एक के बाद एक इतने शांदार होते जा रहे हैं बच्चों के नतीजे बहुत अच्छे आ रहे हैं बच्चों की पढ़ाई बहुत अच्छी हो गई है पहले मजबूरी में लोग अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में बेजते थे लेकिन अब प्राइवेट स्कूल से भी लोग अपने बच्चों का नाम कटा कटा के सरकारी स्कूल में भरती करा रहे है ये बहुत बड़े गर्व की बात है, बहुत बड़ी करांती आई है, जब हमारा देश आजाद हुआ था, उन्नेस सो सेंतालिस में, तब ज़्यादा प्राइवेट स्कूल नहीं होते थे, सरकारी स्कूल होते थे, तो जितने आईएस, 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 अफसर भी बनते थे, वो भी सरकारी स्कूलों के ही पड़े होते थे, जितने बड़े-बड़े वग्यानिक बनते थे, वो भी सरकारी स्कूलों के ही पड़े होते थे, जितने बड़े-बड़े अरब, पती वगरा बनते थे, वो भी उ एजी के साथ सरकारी स्कूलों का बेडा गर्क कर दिया गया और बहुत बड़े स्तर के ऊपर प्राइवेट स्कूल बनते गए प्राइवेट स्कूल बनते गए पूरे देश बर में और हालत यह हो गई 90 के दशक में और 2000 में देश बर में सरकारी स्कूलों का तो बेडा गर्क क कर दिया और PIVATSKULE इतने सारे हो गए प्राइवेटSKULE उने लूट मचा दी जब मर्जीं फीस बढ़ा देते थे जब मर्जी कुछ भी पैसे लूट सारे PIVATSKULE खराब नही पर कई सकूल जो है उन्होंने लूट मचा रखी थी तो माहौल ये हो गा गए गरीब हो के बच्चे सरकारी स्कूल में जाएंगे सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं है पढ़ाई बहुत खराब होती थी जिसके पास भी पैसा है वो प्राइविट स्कूल में जाएगा जो गरीब का बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ेगा और सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं है तो बढ़ा हो कि उसका कोई केरियर नहीं है वो भी अपने माबब की तरह कुछ छोटा मुटा काम करके वो भी गरीब रह जाएगा तो ऐसा एक वो बन गया कि गरीब का बच्चा गरीब रहेगा अमीर का बच्चा अमीर बनेगा, पैसे वाले का बच्चा, पैसे बढ़ा हो क्यों कुछ डाक्टर इंजीनियर बनेगा, गरीब का बच्चा जो है वो, गरीबी में जिएगा, इस माहौल को बदला है पिछले आठ साल के अंदर, अब सरकारी स्कूलों के बच्चे, वो भी इंजीनियरिंग कॉलिज है, आई एटी में एडमिशन लेने के लिए बड़ी मुश्किल होती है, मैं आई एटी से पढ़ा था, मिर को पता है कितना मुश्किल होता है, अब हमारे सरकारी स्कूलों के बच्चे आई एटी में जा रहे हैं, मिर को बड़ा अच्छा लगता है कि जिस कॉलिज से मैं पढ़ा, उस कॉलिज में अब हमारे सरकारी स्कूलों के बच्चे जा रहे हैं, अब हमारे सरकारी स्कूलों के बच्चे आल इंडिया मेडिकल मेडिकल का सबसे बड़ा कॉलिज है, वहां पे एडिमिशन ले रहे हैं, तो बहुत बड़ा बड़ी क्रा क्रांती आई है और पिछले आठ साल के अंदर दिल्ली में यह जो क्रांती आई है इस क्रांती के पीछे एकी शक्स है मनीश से सूदिया पचटर साल में पचटर साल में जो धीरे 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 करके सरकारी स्कूलों का बेड़ा गर्क किया गया गरीबों ने तो सपना देखना ही बंद कर दिया था गरीबों के बच्चों ने तो सपने देखना ही बंद कर दिये थे उनको तो लगता ही नहीं था कि हम भी कुछ बन सकते हैं जिस शक्स ने पता नहीं कुद्रत कहते हैं न समय एक जैसा नहीं रहता समय बदलता है तो अपने देश का भी ये समय बदल रहा था देश की किस्मत थी कि मनीश सिसोधिया जैसा शक्स आया और उसने दिल्ली के अंदर ये शिक्षा करांती करके दिखाई और आज दिल्ली की देखा देखी पूरे देश में गरीबों के बच्चे सपने देखने लगे उनको लग रहा है एक दिन हमारे राज्य के अंदर भी ठीक होगा सब कुछ उस राज्य के लोग सोचते हैं एक दिन हमारे याँ भी स्कूल ठीक होंगे हमारे याँ भी स्कूल ठीक होंगे जैसे दिल्ली में हुए हमारे भी स्कूल ठीक होंगे, पूरे देश के अंदर एक उमीद पैदा हुई है, तो दिल्ली के अंदर जो काम हुआ वो मनी सिसोधिया जी ने किया, लेकिन स्कूलों को ठीक करने वाले को भी इन्होंने जेल में डाल दिया, बताओ स्कूलों को ठीक क पढ़ाने वालों को कौन जेल में डालता है कि कहते हैं मनीज सिसोधिया ने भरष्टा चार करा मैंने का जी भरष्टा चार करने वाला तो रात को बैठके जो भी पैसे कमाएगा करोड़ दो करोड़ सौ करोड़ दो सो करोड़ वो रात को बैठके दारू पिएगा गलत काम कर के सरकारी स्कूलों का दोरा करने जाते थे, स्कूलों में ठीक ठाक चल रहा है सब कुछ, बता हूँ ऐसा कौन सा भरष्टाचारी आदमी है, जो सवेरे छे बजे उटके सरकारी स्कूलों के दोरे करने जाता है, हो सकता है कोई, कोई भरष्टाचारी आदमी बच्चों के पर ये भी है कि जब आप सच्चाई के रस्ते पे चलते हो सच्चाई का रस्ता बहुत मुश्किल है बहुत कांटे हैं बहुत कांटे हैं हम भी अगर आम आदमी पार्टी वाले भी पैसे खाने शुरू कर देते गलत काम करने शुरू कर देते थोड़े बहुत इनको पहुंच चलना था तो जब आप सच्चाई के रस्ते पे चलते हो तो बहुत कठिनाई आती हैं सारी असुरी शक्तियां भगवान राम को नहीं छोड़ा इन्होंने 14 वर्ष वनवास बेज दिया इतिहास उठा के देखलो जितने महापुरुश हुए किसी को नहीं बक्षा सारी असुरी शक्तियां सारी ब्रष्टाचारी ताक्ते सारी कठी हो जाती हैं और उस आदमी के पीछे पढ़ जाती हैं कि इसको रोको इसको रोको इसको रोको ये बच्चों को कैसे पढ़ा रहा है बच्चे पढ़ लिग गए तो ये बच्चे बड़े होके बड़ी दिक्कत हो जाएग राजा हरीसचंदर की कहानी सुनी आप लोगों ने सुनिये कितना बड़ा राजा था कितना सत्य वादी राजा हरीसचंदर कहते हैं कितना बड़ा राजा था कहते हैं कभी जूट नहीं बोला उन्होंने इसलिए कहते हैं सत्यवादी राजा हरिश चंद्र की सत्य बोलेंगे चाहिए जान चली जाए चाहिए राजपाट चला जाए उसकी वज़े से उनका पूरा राजपाट चला गया सत्य बोलने की वज़े से और हम सुनते हैं कि कैसे उनके बेटे की मौत हो गई और जब उनकी पत्नी जो है शमशान घाट पे अपने बेटे को जलाने के लिए गई तो वहाँ पे राजा हरिश्चंद्र जो है उनका राजपाट चला गया था शमशान घाट की जिम्मेदारी उनकी थी लेकिन उनने अप अतनी से अपने बेटे का भी कर लेने से नहीं छोड़ा, ये हालत हो गई थी, तो प्रकृती जो है सत्य बोलने वालों की परिक्षा लेती है, भगवान जो है वो सत्य बोलने वालों का सचाईव के रस्ते पे चलने वालों की परिक्षा लेता है, हर एक की जिंदगी में ऐसे पल आते हैं जब भगवान कड़ी परिक्षा लेता है मनीज जी के भी परिक्षा ले रहे हैं भगवान और मुझे पूरा यकीन है कि मनीज जी जैसे अब आपके बच्चों के नंबर अच्छे आते हैं आपकी तरह बच्चों की तरह अच्छे नंबर लेके परिक्षा में पास होंगे और भगवान उनसे संतुष्ट होंगे और आज यहां का नई बिल्डिंग बनने का फाउंडेशन आधार शिला तो मैं और अतीशी जी रख रहे हैं यह स्कूल एक साल बाद बनके तियार हो जाएगा फरवरी में इस स्कूल का उद्गाटन मैं और मनी से सुधिया करेंगे आप सब के बच्चे खूब मैं अभी अतीशी जी से बात कर रहा था इस स्कूल में लिफ्ट भी लगेगी स्विमिंग पूल भी है की नहीं है अभी स्विमिंग पूल नहीं है वो मनी जी आके बनवाएंगे फिर बगल वाली स्कूल में इस स्कूल में लिफ्ट लगेगी किसी स्कूल में प्राइवेट में चाके देख लो किसी प्राइवेट स्कूल में लिफ्ट नहीं है जी आपके बच्चों के स्कूल में लिफ्ट लगेगी बड़ी बात है कि नहीं है, सारी माँ बेनेजर, हाथ खड़े करके बता दो, बड़ी बात है कि नहीं है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, गर्व होगा, अब हमें हमारा बच्चा जो है, इतने अच्छे स्कूल में पढ़ रहा है, दो महमान आएंगे, घर में आगे पढ़ते रहें फलें फूलें खूब तरक्की करें मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा हूं करता हूं और सभी मा बहने जितनी आई हैं उन सब लोगों को मेरा नमस्कार सबको मेरा प्रणाम